नमस्ते, आप देख रहे हैं The Lallantop और अभी जो खबर आई है वो है भोजपुरी एक्टर और singer Pawan Singh को लेकर। खबर ये आई है कि वो चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुके हैं। कहाँ से चुनाव लड़ने का मन बना चुके हैं, उन्होंने Twitter पर क्या लिखा है, ये सारी जानकारी देंगे हमारे साथी हम जो मौजूद हैं रजत और सुप्रिया। तो रजत, कहाँ से वो चुनाव लड़ने वाले हैं?
एक Bihar की सीट है Karakat सीट, और इस सीट के बारे में बताने से पहले अगर आप स्क्रीन पे आर दिखाएंगे तो एक ट्वीट है जिसके बाद से ये सारा विवरण क्लियर हुआ है कि Pawan Singh चुनाव लड़ेंगे। हालांकि Asansol से उन्हें BJP ने टिकट दिया था, मगर उसके बाद एक वीडियो पर याद हो आपको कि वो जिम में बैठे थे, अनाउंसमेंट होता है, तालियां बजती है, मगर अगले दिन वो सीट से लड़ने से चुनाव मना कर देते हैं। Asansol वही सीट है जिससे टीएमसी की ओर से शत्रुघ्न सिन्हा चुनाव लड़ रहे हैं। अभी की जो अपडेट है कि वो Karakat सीट से लड़ रहे हैं, ये Bihar की सीट है। अगर इस पे बात करें हम कि NDA की तरफ से Upendra Kushwaha लड़ रहे हैं और महागठबंधन की तरफ से राजा राम कुशवाहा लड़ रहे हैं। अगर इस सीट का थोड़ा समीकरण समझेंगे तो ये यादव बाहुल्य सीट है, यादवों की संख्या इस पे तीन लाख है और कुशवाहा और कुर्मी यहाँ पे ढाई लाख हैं तकरीबन, और मुस्लिम वोटर भी करीबन डेढ़ लाख हैं, और ऐसे ही राजपूत ढाई लाख और वैश्य दो लाख और भूमिहार। ये मोटा मोटा जातीय समीकरण है इस सीट का, और ये समीकरण इस सीट का है। और इस पे से अभी जो अनाउंसमेंट हुई है Pawan Singh की, और ये बात ट्वीट में Pawan Singh ने कहा है कि अभी ये क्लियर नहीं है कि किस तरफ से लड़ेंगे, किस पार्टी की तरफ से लड़ेंगे या निर्दलीय लड़ेंगे, ये अभी क्लियर नहीं है।
हाँ, मतलब ये कयासे लगाए जा रहे हैं कि निर्दलीय, कुछ लोग कह रहे हैं निर्दलीय लड़ेंगे और कुछ लोग किसी पार्टी से भी जोड़कर देखने लगे हैं, तो मतलब इस पर कुछ स्पष्ट नहीं किया।
इस पे कुछ स्पष्ट नहीं है। और जब Asansol से टिकट इनका अनाउंस हुआ उसके पहले भी कयास लगाया जा रहा था कि Pawan Singh को Bihar से टिकट BJP देगी, मगर BJP ने Bihar की जगह Asansol से टिकट दिया। उसके बाद से सिनेरियो पूरा बदल चुका है।
हम्म। अ, इस पूरे मामले को लेकर जो हमारी साथी सुप्रिया हैं उनके पास भी जो पूरी जानकारी जो, अ, इससे पहले जो Pawan Singh ने कहा किया और जिस तरह से उनके, अ, अनुभव उन्होंने बताए और क्या कुछ हुआ वो भी बताएंगे सुप्रिया। तो पहले आप सुप्रिया के पास चलते हैं। तो सुप्रिया, आपके पास क्या जानकारी है इसमें?
देखिए, जो Pawan Singh को अब उन्होंने जो ट्वीट किया है कि वो निर्दलीय, मतलब उन्होंने निर्दलीय नहीं कहा, लेकिन हम इसको निर्दलीय इस तरीके से भी समझ सकते हैं क्योंकि जिस सीट से वो दावेदारी की बात कर रहे हैं उस सीट पे NDA ने अपना उम्मीदवार पहले घोषित कर दिया।
हम्म। हम्म।
उस सीट से Upendra Kushwaha चुनाव लड़ रहे हैं और उस सीट से जो दूसरा महागठबंधन है, इंडिया अलायंस का है, उसने भी अपना उम्मीदवार घोषित कर रखा है।
हम्म। हम्म।
तो एक कयास ये लगाया जा रहा है कि हो सकता है वो निर्दलीय मैदान में उतरे। अब Pawan Singh निर्दलीय मैदान में उतरे, उससे पहले उनको BJP की ओर से टिकट मिला, इसकी एक पूरी टाइमलाइन है। इसको अगर हम समझना शुरू करें, दो मार्च बीच शनिवार का दिन था, BJP ने उनको टिकट का ऐलान किया।
हम्म।
उन्होंने जिम में, उस समय उनका वीडियो बहुत वायरल हुआ था कि जिम में बैठे थे, टिकट अनाउंस हो रहा था, जश्न मना।
हम्म।
उन्होंने बाकायदा ट्वीट करके इसकी, हम थोड़ा सा कोशिश करेंगे कि हम एक बार उनकी Twitter टाइमलाइन से इस पूरी घटना को समझें। दो मार्च का दिन था, उन्होंने एक बढ़िया सी तस्वीर के साथ लिखा, शीर्ष नेतृत्व को दिल से धन्यवाद।
उसके बाद क्या हुआ कि जैसे ही उनको टिकट मिलने का ऐलान हुआ, सवाल उठने लगे, क्योंकि उनको टिकट दिया गया था Asansol से। उनके कुछ पुराने गाने जो थे उसको कोट किया गया, उसमें आरोप लगाए गए विपक्ष की ओर से कि उन्होंने बंगाल की अस्मिता, बंगाल की महिलाओं को लेकर कुछ आपत्तिजनक गाने गाए हैं, जिस पे काफ़ी विवाद हुआ, टीएमसी ने आरोप लगाए। एक कहानी ये चली कि हो सकता है कि इन्हीं सारे आरोपों की वजह से BJP ने उनसे कहा कि आप अपनी उम्मीदवारी को वापस ले लें। तीन मार्च को उन्होंने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि उम्मीदवार घोषित किया, लेकिन किसी कारणवश मैं Asansol से चुनाव नहीं लड़ पाऊंगा। उसके बाद अगली तारीख को, तकरीबन शायद मैं तारीख में कंफ्यूज हूँ, वो दिल्ली पहुंचे। दिल्ली पहुंच के उन्होंने जेपी नड्डा से मुलाकात की और जब वो बाहर आए थे मुलाकात के बाद तो उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा था कि आगे जो भी होगा वो कहूँगा। इसी जब हम इनकी टाइमलाइन को और स्क्रॉल कर दें तो जिन गानों को लेकर इन पर आरोप लगा, कहा जाता है कि जिसकी वजह से इन्होंने Asansol से अपना टिकट वापस किया, उसी गाने के रिगार्डिंग इन्होंने ये ट्वीट किया है। ये ये ट्वीट है उनतीस मार्च का। इसमें उन्होंने उन्हीं गानों के स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं कि बंगाल वाली माल, बंगाल से। इसमें उन्होंने लिखा है कि अपने चार गानों को जो पोस्ट किया है कि जो भी ये कह दे कि ये गाने सही साबित कर दे, मैं राजनीति और संगीत दोनों से संन्यास ले लूँगा। इसके बाद ये कयास लग रहे थे कि अब Pawan Singh अपनी दावेदारी और मजबूत करेंगे। उस समय चर्चा ये भी थी कि हो सकता है कि Pawan Singh इंडिया अलायंस के टिकट मांगे, और एक दूसरे हलके में जो खबर चल रही थी वो ये खबर चल रही थी कि Pawan Singh आरा से भी टिकट मांग रहे थे, लेकिन BJP ने शायद उनको वो प्रस्ताव नहीं मांगा क्योंकि वहां से आर के सिंह को उनसे मैदान में उतारना था। लेकिन अब जिस तरीके से उन्होंने इस सीट से अपनी उम्मीदवारी घोषित कर दी है और ज़्यादातर माना, मतलब अब अनडायरेक्टली या फिर अनऑफिशियली तो कहा ही जा सकता है क्योंकि वो निर्दलीय मैदान में उतरेंगे, क्योंकि इंडिया अलायंस ने अपना उम्मीदवार घोषित कर रखा है, BJP ने अपना उम्मीदवार घोषित कर रखा है, तो उनके पास शायद अब सिर्फ निर्दलीय वाला ऑप्शन बचता है। और जिस सीट से वो अब अपनी दावेदारी कर रहे हैं, दो पिछले तीन बार से उस सीट से NDA ही जीत रही है, तो चुनाव वाकई में इस बार कड़ा होगा क्योंकि इंडिया अलायंस, NDA का गढ़ और ऊपर से Pawan Singh अपने आप में एक जाना पहचाना नाम, भोजपुरी एक्टर, singer, और अभी बीते दिनों से जिस तरीके से वो पॉलिटिकली इतना एक्टिव हुए हैं, तो वहाँ का जो चुनाव है वो बहुत दिलचस्प हो गया है। अपने सारे जातिगत समीकरण, सियासी समीकरण, इसको देखना होगा कि अब Pawan Singh की दावेदारी पेश होने के बाद उस इलाके में क्या समीकरण बनते हैं, क्या जो तीन साल से NDA उस सीट को बचाती आई है, अपने खाते में करती है, क्या इस बार भी दो हज़ार चौबीस के चुनाव में वो सीट NDA के पास जाती है या फिर Pawan Singh के उतरने से वोट कटते हैं और सीट इंडिया अलायंस ले जाती है। ये अब देखना काफ़ी दिलचस्प हो जाता है।
जी, तो बहुत बहुत शुक्रिया सुप्रिया। और इस पूरे मामले में जो सुप्रिया ने बताया, गानों का जिक्र किया, तो गाने Lok Sabha चुनाव के दौरान कई सारे वायरल हो रहे हैं, उनके ज़रिए निशाना साधा जा रहा है और Pawan Singh पर क्या कुछ बातें थी वो सब हमने आपको बताई। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और भी जो अपडेट्स होंगे आपको मिलते रहेंगे The Lallantop पर। शुक्रिया।